इस्ट ब्रोक लेस्नर बना रोमन रिंक्स और पॉल हैमन के खून का प्यासा, खून का बदला सिर्फ खून से ही लिया जाएगा। दोस्तों आज हुए स्मैकडाउन की शुरुआत डब्ली डब्ली इचेंपियन ब्रोक लेस्नर ने की। लेकिन आज ब्रोक बहुत ज्यादा सीरियस और घुस्से में दिखाई दे रहे थे। अपने नॉर्मल मूर्स बिलकुल अलग क्योंकि उनके सर का पारा चड़ा हुआ था। उनके प्रोमो ने ही ये बता दिया कि अब वो रोमन और पॉल हैमन को नहीं चोड़ने वाले। दिमाग सटका दिया है। मुझे तरह खून चाहिए। रोमन खून के बदले सिर्फ खून बस यही चाहिए। जब वो इस अरीना में ही आज मौजूद नहीं हो। इतने में बीस्ट बोला अबे लल्लू अगर रोमन यहां नहीं है तो तेर को मिर से कौन बचाएगा रे। फिर क्या था लोमडी पॉल हैमन सीधा बैक स्टेज की तरफ भागे। वही शेर ब्रॉक लेसनर अपने शिकार का पीछा करते हुए उनके पीछे पीछे भागे। लेकिन बीच में सिक्यॉरिटी गार्ड्स ने ब्रॉक लेसनर को घेर लिया और जितने समय में लेसनर ने सिक्यॉरिटी गार्ड्स को ठोका इतने में पॉल हैमन वहां से कार में बैठ कर फरार हो गए। आज तो पॉल हैमन और रोमन रिंक्स बच गए लेकिन जब ये लेसन है कि WrestleMania में Roman और Brock के बीच winner Tex all first blood match भी हो सकता है मतलब match के दौरान पहले जो भी अपने opponent का खून निकाल देगा वो जीत जाएगा तो आपको क्या लगता है क्या Roman और Brock Lesnar के बीच first blood match होना चाहिए कॉमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें Believe in God and thanks for watching